नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ज़बरदस्त मिठाई की recipe को, जिसे हम बिना घी के झटपट से बना के तैयार करेंगे और 10 मिनट में ये मिठाई बन के तैयार हो जाएगी। इतनी ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम दानेदार सी ये बन के तैयार हुई है। आपको मैं तोड़ के दिखाती हूँ कि कितनी बढ़िया ये मिठाई बन जाती है। एकदम सॉफ्ट मुलायम मावा जैसी दिखने में लग रही होगी, पर मावा की नहीं है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे एक कढ़ाई ले ली है और इस कढ़ाई में हमने यहाँ पे एक कप दूध डाल दिया है। कोई भी दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके पास हो। दूध को हल्का सा गर्म होने देते हैं धीमी आंच में। आप इस मिठाई को कभी भी बना सकते हैं क्योंकि ये कम समय में बनके तैयार होती है। बहुत ही ज़बरदस्त ये मिठाई बनती है। इसमें हमें क्या करना है, धीमी ही आंच कर, करना है हमें और धीमी आंच में हल्का सा जैसे ही हमारा दूध गर्म होगा तो हम आधे कप चीनी डाल देंगे। चीनी को चलाते हुए घोल लेंगे ताकि चीनी हमारी अच्छे से घुल जाए। बस इसी तरह से हम चलाते रहेंगे। आप इस मिठाई को बच्चे के बर्थडे वगैरह में भी बना सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही आसानी से बन जाती है, या फिर कोई भी पार्टी हो घर में छोटी मोटी तो उसमें भी बनाया जा सकता है। झटपट से बन जाती है कम सामान में और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो बस इस तरह से अब देखें हमने चीनी को अच्छे से घोल लिया है। अब हमें क्या करना है, इसमें हमें अच्छे से फ्लेवर के लिए थोड़ा सा हमें इलायची का पाउडर ऐड कर देना है और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। और जैसे ही हम इलायची का पाउडर मिक्स करेंगे तो बाकी की चीज़ें भी डाल देते हैं। तो सबसे पहले हम ड्राई कोकोनट डालेंगे एक कप, इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये बहुत ही इजीली तरीके से मार्केट में मिल जाता है और बहुत ही बजट में आता है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे दूध में इस तरह से चलाते हुए। अब हम क्या करेंगे, आधे कप मिल्क पाउडर लेंगे। कोई भी ब्रांड का आप मिल्क पाउडर ले सकते हैं क्योंकि हमने इसमें ड्राई कोकोनट का इस्तेमाल किया है तो ये मतलब दांत वगैरह में नहीं चिपकेगी। आप कोई भी जो भी आपको मिल जाए आप वो मिल्क पाउडर ले सकते हैं। अब हम इन दोनों चीज़ों को धीमी आंच में अच्छे से पका लेंगे इस तरह से चलाते हुए, ताकि सारी चीज़ें हमारी अच्छे से मिल जाएं। और धीमी ही आंच में अब हमारी मिठाई बनके तैयार हो जाएगी, बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। अब हमने क्या किया है, इस तरह से इसे चला रहे हैं। जैसे जैसे हमने इसे चलाया तो देखें एक दानेदार सी बढ़िया सी थिक हो गई है। तो अभी दो से तीन मिनट के लिए और इसे हम भूंज लेंगे। और हमने इसमें घी वगैरह नहीं डाला है, लेकिन अभी हमने कोकोनट डाला था तो उसका अपना तेल जो होता है ना वो छोड़ देगा। तो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं कि जब कढ़ाई को ये छोड़ देगा तो ये अच्छे से पका, पक चुका है।
तो मैंने इस तरह से इसे अच्छे से धीमी आंच में भूंज लिया है चलाते हुए। ये देखें कितना बढ़िया ये बन गया है, मावा के जैसी हमारी मिठाई दिख रही है। और मैंने इस तरह से धीमी आंच में चला के भूंजा है इसे। और अब हम इसे आपको पास से दिखा देते हैं कि कितना बढ़िया ये भूंज कर तैयार हुआ है। कढ़ाई को एकदम छोड़ दिया है। गैस को हम बंद कर देते हैं और इसे निकाल लेते हैं। ये देखें, पास से दिखा रही हूँ। अब हमने केक टिन लिया है। कोई भी केक टिन ले सकते हैं या फिर कोई आपके पास बाउल, कटोरा कुछ भी हो वो ले सकते हैं, या फिर आप थाली में डालकर इसकी बर्फ़ी भी जमा सकते हैं। इसे मैंने तेल से ग्रीस कर दिया है ताकि जो मिठाई हमारी सेट हो वो ईजिली तरीके से निकल आए। और अब हम इसे इस तरह से इसमें फैला देते हैं। इसे हम इस तरह से सारी डाल देंगे और अच्छे से सेट होने देंगे। इसे हम अच्छे से चिकना कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा इस तरह से दबा देंगे ताकि जो मिठाई है बहुत ही अच्छे से सेट हो। और हमें इसे फ्रिज वगैरह में नहीं रखना है, इसी तरह से इसे छोड़ देना है। छोड़ने के बाद 25 से 30 मिनट के बाद ये अपने आप सेट हो जाएगी। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख सकते हैं और फिर इसके बाद निकाल सकते हैं। और जब सेट हो जाएगी देखिए किनारे अपने आप ही छोड़ देगी। और मैं इसे केक टिन को इस तरह से हिला रही हूँ और मैं इसे इसी तरह से पलट दूँगी। और कुछ भी नहीं करना है आपको, चाकू वगैरह भी नहीं लगाना है और एकदम अच्छे से ये मिठाई निकल आएगी, कोई परेशानी नहीं होने वाली। और देखें कितनी परफेक्ट हमारी बढ़िया सी मिठाई बनके तैयार हुई है। आप चाहें तो इसे इसी तरह से मतलब प्लेन भी रख सकते हैं, पर मैं थोड़ा सा इसे अच्छे से सजाने वाली हूँ। जैसे मार्केट में बढ़िया सजी हुई मिठाइयाँ मिलती हैं ठीक उसी तरह से। यहाँ पे मैंने चांदी का वर्क ले लिया है और इसके ऊपर इस तरीके से लगा दिया है। आप जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट हो तो उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और देखें इस मिठाई को कितनी बढ़िया, ज़्यादा सुंदर और बढ़िया टेस्ट की बनी है। इसे ना आप एक बार टेस्ट करेंगे तो इसको खाने के बाद आप ज़रूर इसे बार-बार बनाएंगे। मेरे कहने पर इस मिठाई की रेसिपी को आप ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और मुझे कमेंट में भी बताइएगा कि कैसी लगी आज की मिठाई की रेसिपी। मैंने इसे काजू और बादाम से इस तरह से सजा दिया है। बीच में मैंने चेरी रख दी है तो ऐसा लग रहा है ये केक बन गया है, पर केक जैसी दिखने वाली हमारी स्वादिष्ट मिठाई है। अब मैं मिठाई को आपको कट करके दिखाऊंगी कि कितनी ज़्यादा बढ़िया बनी है। तो इसे हम काट लेते हैं, एकदम सॉफ्ट सी है ये, मुलायम। तो इस तरह से चाकू की सहायता से हम इसे ईजिली तरीके से कट कर लेंगे।
इस तरीके से। और जैसे चाहे पीस आप इसे कट कर सकते हैं, थोड़े से बड़े साइज़ के, थोड़े छोटे साइज़ के, पर मैं अभी और ज़्यादा छोटे कर दूँगी। अब देखिए, अब हमारी मिठाई बिल्कुल में मार्केट में मिलने वाली स्वादिष्ट मिठाई दिख रही है। इतनी ज़्यादा ये सॉफ्ट मुलायम है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली। तो मिलेंगे इसी तरह की नई रेसिपी के साथ हम।